तो देखो आज SARFIRA और KALKI ये मूवी कितना करेगी COLLECTION, उसके बारे में डिटेल में बात करने वाला हूँ आप लोगों से। SARFIRA के लिए थोड़ी सी एक गुड न्यूज़ ये थी कि जो मंडे था उससे बेटर ट्यूसडे आया, पर ट्यूसडे का इक्वल WEDNESDAY आएगा या नहीं थोड़ा डाउटफुल है। एक गलती कर दी यार SARFIRA वालों ने, वो वन पे वन ऑफर इन लोगों ने रखा पिछले वीक पर, यार सबसे ज़्यादा नहीं एक्चुअली नहीं यार, इस फिल्म को लेकर मैं क्या ही बोलूँ, जिसमें अक्षय की तो कोई गलती थी नहीं, ये सूर्या और इन्होंने डुबा दिया, पर कोई उसको ब्लेम नहीं कर रहा ना। मुझे उस बात का थोड़ा बुरा लग रहा है कि वो सूर्या ज्योतिका को कुछ नहीं बोल रहे। इन लोगों ने भी ओटीटी पे डाल देनी चाहिए थी ना, अगर इनके मेकर्स को नहीं निकालनी थी जो उड़ान फिल्म थी या सुराराई जो अभी तक लगभग अवेलेबल थी, नहीं निकालनी चाहिए थी तो मतलब तो फिर थिएटर में क्यों लगाई, ओटीटी पे भी डाल देते। कठपुतली जैसे गई थी वो पूजा एंटरटेनमेंट वालों की, चलो जो भी है इनकी मर्जी। तो भाई देखो कल 1.3 करोड़ का, 1.4 करोड़ का बिजनेस, सॉरी 1.4 नहीं भाई उतना नहीं किया, सॉरी सॉरी, 40 लाख का बिजनेस कल हुआ है। जस्ट मिनट हाँ गाइस, हाँ सॉरी, कल चालीस, थर्टी नाइन लैक्स का बिजनेस किया कल इसने, थर्टी नाइन लैक्स ओके। आज ये फिल्म 25 लाख वैसे भी कमा रही है, which is quite good, but अब क्या बोले भाई, मतलब विच इज़ क्वाइट गुड भी नहीं बोल सकता। 80 करोड़ बजट है और 22 करोड़ के ऊपर थोड़ी फिल्म गई है। आज का अगर काउंट कर ले तो बाई साढ़े बाईस करोड़ हो जाएगा, लाइफ टाइम 25 करोड़ के आसपास हो जाएगा SARFIRA। अब आते हैं KALKI पे। KALKI ने कल भी लगभग अर्ली एस्टिमेट्स के अनुसार 1.9 करोड़ का बिजनेस किया था। आज भी वो 1.8 करोड़ से लेके 2 करोड़ का PREDICTION मैं करके जा रहा हूँ, यानी कि 622 करोड़ तक होना चाहिए नेट में, 622 से लेके 623 करोड़। WORLDWIDE का पोस्टर आज आने के चांसेस है, लेकिन मुझे उनसे उम्मीद नहीं है, जब आएगा तब आएगा पोस्टर। अब 1100 तक तो हो ही चुका है, क्या ये 1200 का डायरेक्ट वेट कर रहे कि डायरेक्ट पोस्टर दे देंगे, ये 1150 का वेट कर रहे, I don't know, क्योंकि पोस्टर देना उनका काम है, अपना नहीं है। As a critic, as a YouTuber हम सिर्फ वेट कर सकते हैं प्रोड्यूसर फिगर्स का। आई मीन ऑब्वियसली उतना तो हो ही चुका है COLLECTION, बट प्रोड्यूसर पे है कि उनको अगर टैक्स बचाना है तो ये आराम आराम से देते रहेंगे COLLECTION. पर जिस तरीके से इन लोगों ने 8 वीक के बदले 10 वीक फिल्म चलेगी थिएटर में बोला है, इससे ये तो हिंट मिल चुकी है कि पोस्टर आने वाला है। ओटीटी पे ये लेट ला रहे हैं, 2 वीक लेट लाने वाले, इसका मतलब आप समझ जाओ कि ये लोग थिएटरिकल में इंटरेस्टेड है, इनको प्रॉफिट हो रहा है और ये पोस्टर डेफिनेटली लाएंगे। वरना भाई ऐसा स्टेटमेंट अगर ये लोग पोस्टपोन नहीं करते ओटीटी रिलीज़, तो शायद हम यहाँ पे बोल सकते थे कि अब पोस्टर नहीं आएगा, पर भाई 2 वीक आगे जाना फिल्म का, पोस्टर का इंतज़ार करना पड़ेगा। आज देखते हैं क्या होता है। मैंने जो PREDICTION किया वो एकदम एक्यूरेट रहेगा।